तो गाइस आपको पहले यहाँ पे अपने जो ICICI bank net banking को सर्च कर लेना है। किसी भी क्रोम ब्राउज़र में या मोजिला में किसी में भी आप यहाँ इसको सर्च कर सकते हैं। जैसे ही आपके पास यहाँ पे ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाता है, आपको लॉगिन पे क्लिक करना है और यहाँ पे पर्सनल जो है netbanking आपको चलानी है। तो पर्सनल पे यहाँ पे क्लिक करके आप अपनी netbanking को सर्च करेंगे। आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगी, यूज़र आईडी का और पासवर्ड का। बट हमारे पास कोई भी यूज़र आईडी पासवर्ड नहीं है, तो आप अपने जो मोबाइल नंबर है रजिस्टर्ड उससे यहाँ पे जैसे रजिस्टर्ड करेंगे और गेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे, आपके पास आपका ओटीपी आ जाएगा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे और आपका जो creditcard है वो यहाँ पे शो हो रहा होगा। आपको अपने जो creditcard का पिन डाल देना है, प्लस आपके पास ओटीपी रिसीव होगा, वो ओटीपी यहाँ पे फिलअप कर देना है। जैसे ही आप अपने ओटीपी, ओटीपी को जो फिलअप करते हैं तो आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, क्योंकि आपको जो यहाँ पे creditcard की netbanking आपको यहाँ पे ओपन हो चुकी है। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो फर्स्ट नेम था वो हमारे पास यहाँ पे शो हो रहा है, प्लस आपका जो Account है, अगर आपके पास Account है तो आपकी Account की netbanking यहाँ पे शो होगी, अदरवाइज़ आपको ये आपकी जो सारी डिटेल है कार्ड की वो शो हो जाएगी। आप देख सकते हैं हमारे कार्ड की जो लिमिट है इतनी है और कितनी यूजेस हो चुकी है वो सब कुछ यहाँ पे शो हो रहा है। आप अपनी netbanking को इस तरीके से बहुत ही इजी तरीके से आप एक्टिव कर सकते हैं। और गाइस मैं आपको बता दूं, अगर आप अपने कार्ड को अप्लाई करते हैं तो आप अपने जो एम्प्लॉय को बता दीजिएगा कि मेरा मोबाइल नंबर है जो अपडेट कर दीजिए netbanking में। अगर आपका मोबाइल नंबर अपडेट नहीं होता है तो आपको कस्टमर केयर पे कॉल करनी है, जहां से आपको जो आपकी मोबाइल बैंकिंग का जो या netbanking का जो यूज़र आईडी पासवर्ड है वो मिल जाएगा। जैसे कि मुझे यहाँ पे यूज़र आईडी पासवर्ड मैंने कस्टमर केयर से कॉल करके लिया था। आपके पास अगर आपके मोबाइल नंबर से यहाँ पे रजिस्टर नहीं होता है तो आप इस तरीके से अपनी जो netbanking है उसको एक्टिवेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे आप अपने creditcard पे ऑप्शन पे जाते हैं तो इस तरीके से भी आप अपने कार्ड की फुल डिटेल को डाल के और साथ में मोबाइल नंबर को फिलअप करके इस तरीके से भी netbanking को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस प्रोसेस को भी हम फॉलो करते हैं और अपने पासवर्ड को क्रिएट करते हैं, क्योंकि हमने अभी पासवर्ड को क्रिएट नहीं करा है, सिर्फ हमने ओटीपी से इसको बाईपास करा था। अभी यहाँ पे हमारे पास कॉन्ग्रेचुलेशंस आ चुका है, जो हमारी यूज़र आईडी है वो हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे सेंड कर दी गई है। हालांकि मुझे कस्टमर केयर में बता दिया भी गया था कि आपकी कस्टमर आईडी ये है, बट अगर आपको आपकी कस्टमर आईडी नहीं मिली है तो आप यहाँ से कस्टमर आईडी को भी Forget कर सकते हैं। तो आप हमारे पास यहाँ पे देख सकते हैं कस्टमर आईडी आ चुकी है, तो हम इसको फिलअप करके अभी अपने पासवर्ड को क्रिएट करते हैं। बाई चांस कभी-कभी क्या होता है कि आपको अपनी netbanking क्रोम या ब्राउज़र पे ओपन करनी होती है तो आपको अपना आईडी पासवर्ड जानना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरीके से हम अपने आईडी पासवर्ड को क्रिएट करते हैं। और गाइस, और अब मैं आपको ये भी बताऊँगा कि आप अपने मोबाइल बैंकिंग ऐप को जो है आई मोबाइल है उसको कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं, उस उससे भी आप अपने creditcard को मैनेज कर पाएंगे। अगर आपका icici bank में क्रेडिट जो Account नहीं है, सिर्फ आप creditcard होल्डर हैं, तो आपके लिए ये काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और चैनल पर पहली बार है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ पे अपने अपने पासवर्ड को क्रिएट करते हैं, जो कि आपको स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रखना है। तो यहाँ पे हम अपने पासवर्ड को क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पे आपका जो यूज़र आईडी पासवर्ड होगा वो आपके मोबाइल नंबर पे सेंड कर दिया जाएगा यूज़र आईडी को। तो यहाँ पे अपनी यूज़र आईडी डाल के हम अपने पासवर्ड को क्रिएट कर लेते हैं ताकि हम इन फ्यूचर के लिए अपनी netbanking को इसी तरीके से यूज़ कर पाएँ। तो यहाँ से हम अपनी आईडी का पासवर्ड है उसको क्रिएट कर लेंगे netbanking का। तो आप देख सकते हैं हमारे पास कॉन्ग्रेचुलेशंस लिखा आ गया है और इसको हम लॉगिन करके भी देखते हैं कि यार हमारा ये जो प्रोसेस है एक्चुअल में वर्क किया है नहीं करा है। तो हम अपनी यूज़र आईडी को यहाँ पे डालेंगे जो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे भेजी गई थी। तो यहाँ पे जैसे रजिस्टर अपनी जो यूज़र आईडी डालते हैं उसके बाद अपने पासवर्ड को आपको डालना है। बाद में लॉगिन पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास कैसा कुछ इंटरफेस आने वाला है वो देखते हैं। तो गाइस यहाँ पे पासवर्ड डालने के बाद लॉगिन पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास कुछ ऐसा इंटरफेस आने वाला है जैसे हमने पहले ओटीपी से करा था, सेम टू सेम वैसे ही हम अपने creditcard की जो netbanking को ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको किसी भी और ऑप्शन में नहीं जाना है, सिर्फ आपको creditcard के ऑप्शन में जाना है, जहाँ से आप अपने creditcard को मैनेज कर पाएंगे, creditcard की लिमिट्स को सेट कर पाएंगे। अगर आपको अपना कार्ड को टेम्परेरी ब्लॉक करना है तो वो भी आप यहाँ से कर पाएंगे। तो गाइस यहाँ पे creditcard के सेक्शन में जाते हैं और आप देख सकते हैं गाइस हमारे पास हमारी जो कार्ड है वो यहाँ पे शो हो रहा है कि हमारी कितनी यूज़ हो चुकी है और कार्ड की लिमिट है जो कितना है, स्टेटमेंट बिलिंग कितनी तारीख की है, ये सब कुछ आपको इसमें शो हो रहा होगा। आई होप गाइस इन्फॉर्मेशन आपको हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो को अंत तक देखा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों का शेयर करना मत भूलिएगा अगर आपका जो पास icici bank का creditcard है तो।